जरा सूचें, अगर आप तीन कप चावल पका रहे हूँ, तो क्या आप इसमें तीन कप नमक भी डालेंगे? बिल्कुल नहीं, लेकिन थूड़ा सा नमक पूरी डिश का जाय का बदल देता है, चावल के हर दाने को मजीदार बना देता है. ये चूटा सा जिज एक बड़ा फर्क पैदा करता है, अब इस कमरे की छट की तरफ देखें, जिसमें आप मौजूद हैं, कमरे के मुकाबले में बलब कितना चूटा है, शायद तनासब कुछ बर्न फी थाजन जैसा होगा, लेकिन जैसे ही वो चूटा सा बलब रोशन होता ह अंधेरा छिट जाता है, रोशनी के एक छूटे से जरीए से भगा दिया जाता है अगर मैं दुनिया का नम्क और दुनिया की रोशनी हूँ, तो ये छूटा सा मैं भी बड़े बड़े काम करने की ताकत रखता है कभी कभी हम बड़ाई की शिदत से इतने मगलूब हो जाते हैं कि बे अमली अख्तियार कर लेते हैं और लहर के साथ बह जाते हैं, जो हमें सही लगता है, उसके लिए खड़े नहीं होते छूटा होने का मतलब गैर अहम होना नहीं है, आप अहम हैं, आप की मौजूदगी से बड़ा फर्क पढ़ना चाहिए अक्सरियत का हिस्सा बनने का इंतजार करना बंद करें वो अक्सरियत में तो हो सकते हैं लेकिन वो गैर अहम अक्सरियत हैं और आप आप असर अंगीज अकलियत हैं वो दुनिया के चावल हैं और आप दुनिया का नमक हैं वो कमरा हैं और आप रोशनी हैं अपना असर महसूस करें याद रखें आप दुनिया की खुश्बू हैं जो इसे खुबसूरत बनाने के लिए हैं लहाजा अगर हम सिर्फ एक जिन्दगी को भी खुबसूरती से सजा सकते हैं तो हमारी जिन्दगी जीने के काबल है आपका दिन अच्छा गुजरे मजीद बलंदियों तक पहुंचें और मजीद आगे बढ़ें आज किसी की जिन्दगी में नमक या रोशनी बने